फाइनली आईपीयू ने जारी कर दिया है अपने सारे कोर्सेज़ के लिए स्पेशल स्पोर्ट राउंड का शेड्यूल, जिसमें आप देख सकते हो कितने सारे कोर्सेज़ हैं और ये लास्ट चांस है आप सभी लोगों के लिए एडमिशन लेने का आईपी यूनिवर्सिटी में। तो यहाँ पे क्लियरली बोला हुआ है कि आप लोग वही एलिजिबल हो इस राउंड में जो नॉन एडमिटेड है, जिसने अभी तक कोई एडमिशन नहीं लिया है या फिर एडमिशन ले लिया था लेकिन उन्होंने विड्रॉल कर लिया था किसी भी रीज़न की वजह से, वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर सारे कोर्सेज़ की बात करी गई है, चाहे वो आपके सी यू ई टी के बेसिस पे हो, चाहे फिर वो आपके जेई मेंस के बेसिस पे हो। यहाँ पे अगर आपने पैसे दे दिए हैं तब भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो, आपने पैसे नहीं दिए हैं तब भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो। मैनेजमेंट कोटा से जिन स्टूडेंट्स ने एडमिशन लिया था वो सारे यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। ये ऑफलाइन एक स्पॉट राउंड होने वाला है, तो आप सभी को यूनिवर्सिटी में प्रेजेंट होना ज़रूरी है, जो यहाँ पर डेट मेंशन करी गई है। और यहाँ पे क्या क्या चीज़ें लिखी हुई हैं, जो अलॉटमेंट होगा शीट पे, यहाँ पे ये क्लियरली बोला हुआ है कि जो आपका अलॉटमेंट होगा वो प्योरली मेरिट बेस पे होगा, ऑल इंडिया कोटा यहाँ पे लगने वाला है, क्लियरली यहाँ पे चीज़ें बोली गई है। इसके बाद हम बात करें, पहली प्रायोरिटी उनको दी जाएगी जिन्होंने यहाँ पर N L T C E T का एग्ज़ाम दिया, whichever applicable for the course, ठीक है, for filling up the vacant seats. After exhausting C E T N L T applicant the remaining seat will be offer to C U E T candidates. तो ये बाकी कोर्सेज़ के लिए लिखा है, बीटेक के लिए ये वाली चीज़ एप्लीकेबल नहीं होती है। बाकी कोर्सेज़ में कई ऐसे कोर्सेज़ हैं जहाँ पर आपके एडमिशन जो है वो नेशनल लेवल टेस्ट और नॉर्मल सी यू ई टी के बेसिस पे भी हो रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर स्पेशल स्पॉट राउंड जो होगा वो प्योर कैटेगरी बेस पे होगा, ये भी क्लियर लिखी हुई है। मेरिट बेस पे होगा, यहाँ पे कोई भी रैंक का वॉयलेशन नहीं करा जाएगा, ऐसा यहाँ पे बोला हुआ है। इसके बाद हम बात करें, अगर ये बोला हुआ है कि ये कैंडिडेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो सारी एलिजिबिलिटी पढ़े, सारी क्वालिफिकेशंस को देखे और उसके बाद ही वो वहाँ पर आए। यहाँ पर हम फ़ीस देख लेते हैं, fees to be deposited at the time of counselling. तो यहाँ पे आप लोगों को डीडी बनवा के लेके जाना होगा, डिमांड ड्राफ्ट, जो कि आपका इस रजिस्ट्रार गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के नाम पे बनने वाला है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके साथ ही में आपके कोर्स के ऊपर डिपेंड करता है, अगर आपका बीएड और बीएड स्पेशल एजुकेशन का कोर्स है तो आपका साठ हज़ार रुपये का डीडी बनेगा। अगर आपका बाकी और कोई कोर्स है तो आपका यहाँ पे नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का एक डीडी बनेगा, जिसमें अगर आपने ढाई हज़ार रुपये फ़ीस पे नहीं करी है, जिसमें काउंसलिंग की फ़ीस और रजिस्ट्रेशन की फ़ीस इंक्लूडेड है, तो आप लोग नाइन्टी सिक्स थाउजेंड प्लस ढाई हज़ार रुपये का डीडी बनवाएंगे गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के नाम से। अगर आपने ऑलरेडी रजिस्टर करा हुआ है ढाई हज़ार रुपये, तो आप लोग नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का यहाँ पर एक डिमांड ड्राफ्ट लेकर जाएंगे। अब यहाँ पर एक और चीज़ बोली हुई है कि डिमांड ड्राफ्ट मैंडेटरी है लाना, और यहाँ पर कुछ कुछ कोर्सेज़ के लिए साठ हज़ार है, कुछ कुछ कोर्सेज़ के लिए यहाँ पर नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ है, जैसे कि यहाँ पे मेंशन किया गया है। अगर आपने already ninety six thousand rupees की फ़ीस दे दी है और आपने विड्रॉल के लिए अप्लाई किया हुआ है तो वो फ़ीस ऑटोमेटिकली आपकी आ जाएगी, वो यहाँ पर एडजस्ट नहीं होगी, यहाँ पर आपको पूरे पैसे लेकर जाने पड़ेंगे, ऐसा ये लोग कह रहे हैं। डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रिक्वायर्ड हैं एक बार यहाँ पे हम देख लेते हैं।
डॉक्यूमेंट्स आपकी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लगने वाली है, रैंक कार्ड लगने वाला है, एडमिट कार्ड लगने वाला है आपका, एडमिशन वेरिफिकेशन फॉर्म लगने वाला है जैसे कि ब्रोशर में दिया हुआ है यहाँ पे, डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ लगने वाला है, मार्कशीट्स लगने वाली है। और यहाँ पर कैंडिडेट जो कि ओरिजिनल सर्टिफिकेट है वो सब आपको लेकर आना है, ईयर वाइज के हिसाब से, डिस्टेंस लर्निंग के हिसाब से उनका आपको सर्टिफिकेट लेकर आना है, फिजिकल फिटनेस सर्टिफिकेट लेके आपको यहाँ पे जाना है और इसके साथ ही में जो रिजल्ट अवेटेड वाले कैंडिडेट्स हैं उनको उसका आपका फॉर्म लेके जाना होगा। अब यहाँ पर कोर्स वाइज आप देख लो, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है वीडियो का, कौन से कोर्स के लिए आप यहाँ पर एडमिशन लेने के लिए जा रहे हो उस हिसाब से यहाँ पे टाइमिंग और डेट मेंशन करी हुई है। अगर आप लोग बीसीए के एडमिशन के लिए जा रहे हो तो यहाँ पर आप सीईटी के बेस पर जा रहे हो, सीयूईटी के बेस पर जा रहे हो, ये सब यहाँ पे मेंशन करा हुआ है। तो वीडियो को पोस्ट करके आपकी जौन सी कैटेगरी है उस हिसाब से आप देख सकते हैं। मैं बीटेक की अगर बात करूँ तो बीटेक की यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो अगर आपकी रैंक यहाँ पर ढाई लाख तक है तो आपको सुबह दस बजे तीन सितंबर को यहाँ पर पहुँचना होगा। अगर आपकी रैंक ढाई लाख से लेके पाँच लाख है तो दो बजे आपको जाना होगा तीन तारीख को ही, और उससे ऊपर आपकी रैंक है सात लाख तक तो आपको चार तारीख को सुबह दस बजे जाना होगा। सात से आठ लाख रैंक है तो आपको दो बजे जाना होगा। आठ लाख से दस लाख, नौ लाख रैंक है आपकी तो दस बजे आपको पाँच तारीख को जाना होगा। इसी हिसाब से आप देख सकते हो यहाँ पर बाकी रैंकिंग के हिसाब से यहाँ पे टाइमिंग्स और डेट्स डिवाइड करी हुई है हर एक कोर्सेज़ के हिसाब से, और यहाँ पे आपको आपकी टाइमिंग के हिसाब से ही पहुँचना होगा सारे डॉक्यूमेंट्स को लेके, तो ही आपका एडमिशन यहाँ पर सिक्योर हो पाएगा। यहाँ पे देख सकते हो आप बीबीए कोर्सेज़ है, एल ई बी टेक है, बीएससी है, बीकॉम है, काफ़ी सारे कोर्सेज़ हैं जिनके लिए यहाँ पर स्पेशल स्पॉट राउंड कंडक्ट करवाया जा रहा है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन है, आई होप आपको क्लियर हुई होगी। ये लास्ट मौका है आप सभी लोगों के लिए जो एडमिशन नहीं ले पाए थे आईपी यूनिवर्सिटी में किसी भी एक्स वाई जेड रीजंस की वजह से। ये जो डॉक्यूमेंट है ये मैं आपको Telegram पर शेयर कर दूंगा, तो Telegram का जो लिंक है वो पिन्ड कमेंट में है, आप जाके ज्वाइन ज़रूर से कर सकते हैं और इसको पढ़ सकते हैं। कोई भी अगर नीड है तो आप कमेंट कर सकते हैं, जो भी आपको हेल्प होगी मैं यहाँ कमेंट्स में आपको रिप्लाई कर दूंगा। इसके साथ ही मैं Telegram ग्रुप पर आप जैसे काफ़ी सारे स्टूडेंट जुड़े हुए हैं वहाँ पर भी आप एक दूसरे से हेल्प आउट ले सकते हैं। और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो मेक श्योर आप सब्सक्राइब करके जाइए चैनल को, क्योंकि यहाँ पर ना सिर्फ एडमिशन की बल्कि आपको Scholarships, इंटर्नशिप्स और करियर गाइडेंस की वीडियोस टाइम टू टाइम मिलती रहती है। इसी के साथ में PODCAST सीरीज़ दोबारा से स्टार्ट होने वाली है, जहाँ पे अलग-अलग वर्किंग प्रोफेशनल जो कि six figures income monthly earn कर रहे हैं उनके एक्सपीरियंस से हम जानते हैं कि कौन सा करियर में आपको जाना चाहिए और कैसे जाना चाहिए, तो वो सब आपको इसी चैनल के ऊपर मिलता रहता है। आप सब्सक्राइब जरूर से करके जाइएगा चैनल को। मिलते हैं इसी के साथ अगली वीडियो में, जब तक के लिए stay smart, take care of yourself, good bye.